मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को आल पर सेट करें आज हम जो कोर्स माइक का कटन का सही इस्तंबाल कैसे किया जाता है इस बताने जा रहा है और यह चीज बता रहा है और कटन अगन कॉर्शन रहता है उसे वाला मिलांज है उसके लिए आपन को को कोर्स काउंट का जो कोर्स माइक का जो कटन है उसका सही इस्तमाल का सिस्टम बताएंगे और यह बताने से पहले आपको एक चीज में फिर से रिक्वेश्ट करता हूं मेरा चैनल का प्लीज आप लोग मेंबर्सिप लिजिए और ज्यादा से ज्यादा लोग सब्सक्राइब कराईए और इसको फरवार किजिए वट्सब में है फेस्बूक में इंस्ट्राग्राम में ताकि यह अपना जो चैनल है सब की फायदा हो सब की मतरब ये एक नलेज है सब की पास जाना चाहिए और जितना मतब ज्यादा फरवार करोगी जितना कमेट करोगे लाइक करोगी उत्तरा चैनल का ग्रोथ होगा ओर देखिए यह तो कोर्स माइक का बात कर रहा हूं जेनल हम लोग जैसे कटन सिलेक्शन करते हैं आपको एक्जांपूर बोल देता हूं देखो जैसे 100 का अपनको धागा बढ़ानी है तो 2.5 से 2.7 माइक का कटन सिलेट करते हैं एक अपना एक स्टंडर्ड फर्मूला है कोंचा काउंट में कितना कटन माईक अपन लेंगे तो मैं बोल ला हूं आपको आप समर्लो मतलब 30 से 40 काउंट आप बना रहें एक्जांपल बोल ला हूं 30-40 काउंट बना रहे हो तो 30-40 काउंट जब 3.8 से 4.2 माइक का कटन लेनी है ठीक है तो हम क्या करेंगे समलो कटन जब परचेज करने जाओगी तो इनिशियाल जो फार्श क्रपिंग आता है उसे माइक बढ़ा हुआ रहता है तो आपकी जो माइक समलो 4.8 से समलो एक कटन आपकी पास कुछ लॉट आ गया तो आपको बढ़ानी है 30 से 40 काउंट तो 3.8 से 4.2 का आपकी रिक्वार्मेंट है तो जो लोग ग्रे धागा बढ़ाते हैं वो क्या करते हैं सिद्धा-सिद्धा 4.8 से 5.5 तक जो भी कटन वो खरीद भी लेते हैं थोड़ा-थो को रिसेल कर देते हैं तो इस तरह का इसको मतलब इसको सोचते की यह तो बेकार क्वालिटी है इसको अपने को रखे कोई फादा नहीं है अगर ले लिए तो थोड़ा-थोड़ा यूज कर ले या इसको किसी दुसरों को बैज दे आगर अगर अगर रिंग स्पिनिंग के सा बढ़िया काम करता है कि उसके बारे में हम बताने जा रहे हैं को समाइक इसे तो प्रफॉर पैंटे से साधे पांच इत्रा माईक का कटन की बारे में हम लिए बिस्केस करने जांगे हाई माइक कटन एभब फोर पंट एइट एभब जो माइक है और यह चाप्टर देखने से पहले मेरा एक विडियो होगा कटन फाइनेस की बारे में माइक ने वहलू का क्या इंपोर्टान्स है उसके बारे में इसको देखेगा आपको क्लियर हो जाएगा उसके बाद देखो उसके क्या सिस्टम के देखो ड्यूरिंग पर्चेज साट आउट कोर्सर माइक कटन लाट से समभलो आपने मार्केट से कटन पर्चेज किया सो सो बेल का एक एक लाट रहता है तो ठीक है आपने समभलो यह जो तीस से चारिश काउट बनानी है आपने प्रिपेंट एड से समभलो आपने पचास लाट खर दिया ठीक है ओर फोर्ट पंट एड से शाड़े पांच है समभलो आपकी पास यह चार्ल लाट आया ठीक है तो अब क्या करना एक चाल लाट आप अलग से साट आउट करके रखिए डिवरिंग पर्चेज साट आउट कोर्सर माइक कटन इसको आप गोडान में किसी कुणे में रखलो या कोई सेपरेट गोडान बढालो जिसमें आप लिखके रखो यह मतब एक स्टिकर चिपका दो या कुछ भी है के मार्किंग करा दो स्पेश्याल कटन या एक्सपोर्स कटन करके नाम देखे रखलो तो उसमें क्या करोगी सबसे पहले देखे हैं एज इट हां डिरट पर्सेंट सेपरेट ल्य कुंब्ड श्लाइवर पुपर प्रिपर फ्रम दीश का तइंट यह जो हाई-माई का कटन है इसको आप सेपारेट रख दिया इसको क्या करोगी आप जब कुम्बिंग कराओगी यह हाई माइक का कट्टन सेपरेटली 100% मिक्सिंग लगा देना कौन जा वला यह वला कट्टन का मिक्सिंग 100% लगा देना अब तीन चार दिन यहीं कट्टन चला लो और इसका जो स्लाइबर रहेगा इसको भी एक आइडिन्टिकेशन मारके से स्पेशियाल या एक्सपोर्ट लगा के सेपरेट बोरा में प्याक करके या सेपरेट कलर का पल्ली लगा के बेल बढाके इसको अलग से रखी है बिल्कु इसको इखाली चला रहा उसके बाद देखो यूज इट बोथ आज ग्रे कॉम्ड और डायड कॉम्ड स्लाइबर यह समलो आपने चार पाल लट का मैट्रियल बढ़ा लेया स्लाइबर बढ़ा दिया तो क्या करूगे इसको इसको कुछ तो आपकी रिक्वार्मेंट के अब दूसरा फ़ेट करना डायड कॉम्ड ऑडायड जो आपकी सेड़ आएगा जो अब ब्लू लगए ब्लू करो लाल लगए यह जो भी कलर है डायड करके रखो आपके रिक्वार्मेंट के शाब से ग्रे तो ग्रे रख लेना तो इसका भी आपने नार्माल कटन के शाब स से अपने कलर से लेक्टरी करना जो बोरा में रखना है इसको भी बोरा के कलर अलग अलग कर देना इसमें भी लिख देना स्पेशियाल है एक्सपोर्ट करके लिख दे रहा हूं तो इस कुम्बर इस कटन विल गीव यू नेप्स पर ग्राम पंदरा से बीस यह सबसे इंपो होगी यह जो रेंज है यह आपकी हो जाएगा 25-35 तक 25-35 नेप्स जाएगा इसमें सिर्फ 15-20 नेप्स पर ग्राम आएगा तो इसमें खली बेनिफिट क्या रहा नेप्स का रहा क्यूंकि यह फाइबर बहुत जाड़ा है यह मोटा है जो भी बोलो तो उसकी कराण इसमें ज जादा बंता नहीं क्यूंकि जैसे आप कोई मोटा शरीया लिया इसको मोटनें पर ताकत लगता है पतला लिया तो हाथ से मुड़ जाएगा तो ऐसे यह समढ़ लो यह मोटा फाइबर करके मुड़ता नहीं मतलब नेप्स नहीं बनता इसका यह बेनिफिट है यूज पर से यह सबसे इंपर्टांट है आप बढ़ा के रखत दिया लेकिन कहां यूज करेगा वह जरूरत मतलब सोजना जरूरी है अभी देखो आपको मैं बता दू एक बात जैसे समढ़ लो आपने एक मतलब ब्लाक कलर का यह बढ़ा है ब्लाक कलर का मिक्स करके बढ़ा है एक अपने धागा बड़ा नाइटी सेवेन पर्शेंट ग्रे तीन पर्शेंट लाक कि ठीक है तो नाइटी सेवेल पर्शेंट जो ग्रे है आप इसको काड़ेड लिया और तीन पर संद्द ब्लाक है यह एक्स्पोर्ट बाला लिया या हाय माइक बाला है ठीक है आपने 97 ग्रे जो है कोम्ड लो या कड़ेंड लो हमें कोई लेणा ड़ा नहीं कोम्ड लेगा कोम्ड की पैसा मिलेगा कारडफ लेकिन तीन परसेंट जो ब्लाक है चाहे आप एक्सिपर्ट वाला हॉई माईक्व वाला कटर्ण डाई करके बलाग कडालना पड़ेगा एज लगोण का यह हमेशा बारा आ जाता है ऐक्सिपोर्ट रहता है तो और डालो के देखो अंगलो रहेचा बस्थ गया है 19 scientific percent है ड्रे 100 पर्सेन के यह धिन पर मिलाओं त्यावज अधिक यह देखोगी द्यां जो को पर सनी ज्यार ढ़ा नहैं सफेट कप्राअ कि वर्लlexi लोज़ गणी स falling और न स्फेड भा रहाओं पर मालुम पर जायागा मोटा नपस अगर-elep कपड़ा इतना एवान दिखता है मलब मार्केट पर उसका रेड भी बढ़िया मिलता है चाह जाता है ओ एसका उल्टा सुचिए इसका उल्टा क्या होता है कोई भी कलर ब्लाक हो रेड हो कोई भी कलर तो तीन परसेंट जो है अपने ग्रेड लिया तो इस क्या होगा नाइटी सेविन परसेंट डाइड ले लिया परसेंट जो ग्रे लिया वह एक्सपर्ट कोमर का हाई माइक वाला जो बोल लाओ उसका कोम्ड स्लाइबर डालना तीन परसेंट जो तीन परसेंट बिल्कुल ना की बराबर है उसमें नेपस दिखे गाई नहीं तो यह आपको एक्जाम्पुल के लिए तीन परसेंट बोल लेते हो तो यह वाला जो हाई माइक काटन का इस्तवाल बहुत अच्छी तरह से हो जाएगा तो उसमें क्या होगा देखो एक आपके बेनिफिट हो गया यह हाई माइक बाला कटन जब काम रहता है तीन परसेंट पांच परसेंट है इसमें कोई कि आपको इतना बढ़ाने क खरीद के रखते हैं और हमको इसका बेनिफिट मिल गया यह डायड पार्ट पर इसे ही करना ग्रेप पार्ट में भी अगर ग्रेवाला ज्यादा परसेंट है उसमें बहुत काम दिखेगा मल्दब ना की परापर नेफ्स मतलब है नहीं जिसे उसके बाद देखो ठीज टाइप याण यू में सेल अज प्रीमियम और एक्सपोर्ट कॉलेटे यह कपड़ा बनेगा मिलाज का चाहिए काटन मिलाज हो किसी मिलाज है इसका जो आप पर ınaग Bilकुल प्रीमियों क्वालेटी या एक्सपोर्ट क्वालिटी में गिना जाएगा और यू विल गेट गूड रेट इन मार्केट अगर इस तरह का अपने हाई माई कटन का इस्तमाल करोगी मलब बोलते इसको आडवांटेज लोगी तो आप ये कटन बेल रिजेक्ट करने से पहले ओपलेंड में देने से पहल किया और आज के ट्रपीक अडवंटेज अब कोर्स माई कटन का एंज भी मैं समाप्त करता हूं थैंक्यों